उस कोठी को देख करके ललचाए कि ऐसी कोठी मेरे पास होती तो चैन की बंसी बजती। होता है ना कल्पना। भले उस कोठी में बैठा हुआ व्यक्ति अर्धविक्षिप्त पड़ा हो और हम उस कोठी के लिए ललचा रहे हैं। किसी के यहाँ बैठने के लिए गए, डाइनिंग रूम है, विशाल है, चारों तरफ कालीन बिछी है, सोफा सेट लगा हुआ है, तो उस डाइनिंग रूम को देख करके ललचा रहे हैं कि ऐसा डाइनिंग रूम मेरे पास होता तो बैठने में कितना आनंद आता। ये हमारे मन में कल्पना। और उस डाइनिंग रूम में बैठा हुआ व्यक्ति यह कह रहा हो कि मेरे जैसे दुखी इस संसार में कोई नहीं है, और हम ललचा रहे हैं। तो यह जो ललचाने की जो भावना है, यही माया है, और यही माया आज आप और हमें नचा रही है। कोई दूसरी माया नहीं नचा रही, पक्का जाने रही है। यद्यपि एक महापुरुष ने इस संसार को माया कहा है, किंतु विवेक से देखने पर पता लगता है कि संसार माया नहीं है। संसार के प्रति हमारे मन में जो मोह है, आकर्षण है, खिंचाव है, लिबिडो है, ये माया है, और यही माया तो परेशान कर रही है। मान लो यदि संसार माया होती तो संसार में ज्ञानी भी तो रह रहे हैं। जैसे अज्ञानी संसार में रह करके माया में लिपटे हैं, ऐसे ज्ञानी को भी तो माया में लिपटे रहना चाहिए। किंतु देखा जाता है ज्ञानी अपने ज्ञान साधना के बल पर माया से उसी प्रकार ऊपर उठे हुए हैं जैसे कमल पानी में रहता है किंतु पानी से ऊपर रहता है। तो ज्ञानी के लिए तो वो माया, मतलब माया बंधन प्रद नहीं है, अज्ञानी के लिए है ना। इसको और हम समझें। देखिए, भोजन, भोजन ज्ञानी और अज्ञानी दोनों लेते हैं। ज्ञानी शरीर निर्वाह के लिए लेते हैं और अज्ञानी आसक्त होकर के लेते हैं। कपड़ा ज्ञानी और अज्ञानी दोनों पहनते हैं, किंतु ज्ञानी तन ढांकने के लिए पहनते हैं और अज्ञानी तन को दिखाने के लिए पहनते हैं। हो रहा है कि नहीं?
कैसे? और समझिए इसको। भोजन भोजन ज्ञानी ज्ञानी के सामने भो, भोजन का समय होगा, भोजन आएगा। आएगा, जैसा भी होगा ले लेगा, वो ज्यादा नुक्ताचीनी नहीं करेगा, नहीं करता है ना। और यदि नुक्ताचीनी कर रहा है तो वो ज्ञानी भी नहीं है, ये भी जाने रहिए। अभी वो ज्ञानी है। गलती किससे नहीं होती है? कोई कह सकता है कि मैं भोजन बना रहा हूं तो कुछ ना कुछ त्रुटि नहीं होगी, कोई नहीं गारंटी दे सकता। तो मैं कह रहा था ज्ञानी शरीर मतलब भोजन शरीर निर्वाह के लिए लेता, मतलब उसके सामने भोजन खाने की समय होगा, आएगा तो रूखा फीका जो मिलेगा ग्रहण कर लेंगे, नुक्ताचीनी ज्यादा नहीं करेंगे। किंतु अज्ञानी के सामने आएगा तब मान लो नमक कम है, मिर्ची कम है, रोटी जल गई है, तो कितने लोग तो धीरे से इन देवियों को कहते हैं, कितने लोग कह भी डालते हैं, क्या तेरे माता पिता ने सब्जी में कितना नमक और मिर्ची डालनी चाहिए आज तक सिखा नहीं पाए, सिखा नहीं पाए, और ऐसे उबाल के धर दिए और ले तू ही खा। जब उठते हैं कि नहीं? मैं भी माता पिता के यहां रहूं, मुझे भी मालूम है, किंतु ज्ञानी ऐसा नहीं करता है। कपड़ा ज्ञानी पहनते हैं तो कपड़ा यदि तन ढाक, ज्ञानी तन ढांकने के लिए कपड़ा पहनता है, मोटा महीन जो मिल गया तन ढांक लिए, ये ज्ञानी का लक्षण है। अब अज्ञानी आज तन को दिखाने के लिए पहन रहे हैं, पहन रहे हैं कि नहीं? देखिए अब कपड़ा है, तन को ढांकने के लिए पहना जा रहा है। अब आजकल तो फैशन का युग है, यहां पर काट दिया जाता है। काट, जब काट किस लिए, तन को दिखाने के लिए काटा जा रहा है ना। मैं किसी का आलोचना नहीं कर रहा हूं, जो लोग ऐसे कटिंग पहने वो लोग नाराज मत होंगे मुझसे। हाथ है, हाथ में कपड़ा बनाया जा रहा है, ठंडी का मौसम है, तो इधर तो ढाका है, यहाँ पूरा सब जाली लगी हुई है। तो ये क्या है? ये तन को दिखाने के लिए पहना जा रहा है ना, बस अंतर इतना है। भोजन की बात आई तो एक घटना मुझे याद आ गई। ये घटना इलाहाबाद की है, यहाँ बहुत लोग गए हुए हैं इलाहाबाद। ये घटना पुरानी घटना है, ये उस समय की घटना है जिस समय कबीर नगर नहीं था। तो कबीर नगर बड़ा आश्रम हो गया, पहले प्रीतम नगर पुराना आश्रम था, वहीं रहते थे।
या और ये घटना है करीब सैंतीस अड़तीस साल पुरानी घटना है ये। वहाँ मकान का काम चल रहा था, तो वहाँ ये भी है, यहाँ जो लोग गए जानते हैं, वहाँ संत भक्त सबके लिए एक ही प्रकार का भोजन बनता और एक ही जगह बैठ के खाते हैं। जो बड़े पुरुष होते हैं, गुरुजी होते हैं या वैसे, उसके लिए घंटी बजने के पहले भोजन अलग निकल जाता है और जहां उनको सुविधा होती है खा लेते हैं। तो गुरुजी भोजन कर रहे थे, घंटी बज, घंटी बजी, तो संयोग ऐसा, जहां वहां किचन पुराना आश्रम में जहां गुरुजी कमरा था वहीं बगल में सीढ़ी है, तो वहीं से लोग जा रहे थे, घंटी बजी तो, तो गुरुजी ने एक गुरुजी के पास एक मक्खी उक्खी ना बैठे भोजन के समय कह करके पंखा हाँक रहे थे। तो उसको गुरुजी ने कहा कि जाओ आज भंडारी को बता दो दाल में नमक डालना भूल गए। गए साथी जा करके बताए, तो हमारे जो साथी थे भोजन बनाने वाले दाल में नमक डाले और एक कटोरी में नमक ले करके चम्मच पकड़ के आए, गुरुजी बंदगी की एक गलती हो गई, नमक डालना भूल गया हूं, ले लीजिए। तो जैसे उन्होंने दिया वैसे गुरुजी ने कहा कि मुझे तो दाल और सब्जी में नमक पड़ा हो या न पड़ा हो कोई अंतर नहीं पड़ता है, जितनी रुचि से नमक युक्त भोजन लेता हूं उतनी रुचि से बिना नमक का भी ले लेता हूं। और एक बार मैं एक माह तक बिना नमक के दाल और सब्जी खाया है, मेरी आदत बनी है। मैं तो इसलिए बताया कि तुम लोगों को असुविधा ना हो। ये ज्ञानी का लक्षण है। आप लोग ये ना सोचिएगा कि आप अपने गुरु की बड़ाई कर रहे हैं। मैं गुरु जी की बड़ाई करने नहीं आया हूं, एक बता रहा हूं, घटना बता रहा हूं। और अज्ञानी का लक्षण, वो भी एक साधु थे, घूमने वाले साधु थे, आए थे। ये भी पैंतीस छत्तीस साल पुरानी घटना है। अब वो चोक चटकार खाने वाले थे और यहां से बहुत लोग गए, वो लोग जानते हैं वहां सब्जी में मिर्ची केवल वार्षिक कार्यक्रम में चार दिन डाली जाती है। अन्य दिन आप लोग आएंगे ना तो बिना मिर्ची के ही सब्जी मिलेगी, ये भी जाने। वहां हल्दी धनिया डाल दिया जाता है। अब मिर्ची अलग से कभी कभार चला देते हैं, हर दिन नहीं। तो वो चोट चटकार खाने वाले साधु खा-, खाने में उनको दिक्कत हो रही थी। तो तीसरे दिन दोपहर में भोजन के बाद जब बंदगी हुई तब वो गुरुजी के पास कहने लगे कि गुरुजी क्या आप हर दिन सब्जी ही बनवाते हैं? अरे कभी-कभी तो तरकारी बनवा लिया कीजिए। और नमक तो इतना सस्ता, इतना सस्ता है, फिर भी इतना कम क्यों डलवाते हैं? सोचो, साधना करने के लिए कमर कसे हैं, कफन पहने हैं और मसालेदार तरकारी के लिए ललचा रहे हैं। सोचिए वो आदमी साधना कब करेगा, सोचिए। इसका मतलब यह नहीं है कि कभी कभार जीभ छौंकने के लिए तरकारी खा लिए तो पाप है, ऐसी बात नहीं है। किंतु बिना मिर्चा के नहीं चलेगा, बस यही माया है और यही माया परेशान कर रही है आपको, बाहर की माया नहीं। जिस देखिए, जिस कोठरी में आप कपास रखते हैं, संतरा रखते हैं, बर्तन रखते हैं, सामान इधर उधर करें तो आपको और अन्य सामान रखने के लिए जगह मिल जाएगी, किंतु इस मन कोठरी में माया ऐस, इत-, इस ढंग से भरी है कि एकदम ठुसा ठुस, थोड़ी भी खाली नहीं है। कैसे? एक उदाहरण से समझें इसको भी। जैसे यहाँ तीन दिन का कार्यक्रम चल रहा है, ऐसे गुरुदेव जी का कार्यक्रम एक क्षेत्र में था। और ये भी करीब तीस बत्तीस साल पुरानी घटना है। तीन दिन का कार्यक्रम था। जैसे यहाँ आश्रम में जगह, मतलब आप सब तो हैं, गुरु जी कहीं हैं, संत लोग कहीं कहीं लगाए हैं, ऐसे वहाँ उस गांव में जगह का अभाव था तो कहीं संत लोग बिखरे हुए थे। तो एक घर में, एक ऊपर में कमरा था, दू-, दूसरे तल्ले में कुछ तीन चार संत रह रहे थे, उन्हीं लोगों के साथ में मेरा भी था। गुरु जी का अलग, संतों का अलग, ऐसे था। तो घर, जैसे घर में प्रवेश करते थे तो प्रवेश करते ही फर्स्ट रूम में घर का मालिक रहता था। उसकी उम्र थी छिहत्तर से सत्तर का रहा, उसको बीड़ी पीने की आदत थी। अब बीड़ी पीने की इतनी आदत थी कि थोड़े थोड़े से में जला करके पीता था। और जैसे बीड़ी का धुआं अंदर जाता था, इतना खांसता था, इतना खांसता था, वो संभाल नहीं पाता था। खांसते खांसते कभी कभी बलगम भी गिरता था। तीन दिन वहां रहना था, ढाई दिन बीत गया था। तीसरे दिन तीन चार के बीच में मुझे कुछ काम से जाना पड़ा निवास में। तब उस वृद्ध ऐसे बाहर, घर के बाहर चबूतरा जैसे होता है ना, बना था, बैठा था, ठंडी का मौसम था, धूप में, और बस उसका यही कहानी चल रहा था, थूक रहा था, पी रहा था। मैंने उस वृद्ध से कहा, बाबा जी ये बीड़ी आपको नुकसान कर रहा है, धुआं सहन नहीं हो रहा, ये बीड़ी पीना छोड़ दीजिए, धुआं नुकसान कर रहा है। तब उस वृद्ध ने मार्के की बात बताया, कहा महाराज शरीर भले छूट सकता है, बीड़ी नहीं छूट सकती है। क्या है? माया ही तो है।
सोचिए, माया है कि नहीं? क्या वो आदमी पैदा हुआ तो बीड़ी का पैकेट अब माचिस की डिब्बी लेकर आया था क्या? यहीं आया, आदत बना लिया और आदत बना लिया और उसी आदत से आप परेशान परेशान है कि नहीं? तो यही तो माया है। जिस कोठरी में आप बकरी रखते हैं, जैसे फाटक खुलता है बकरी ही बकरी निकलती है, निकलती है ना। जिस कोठरी में आप गाय रखते हैं, जैसे फाटक खुलता है गाय ही गायें निकलती है। ऐसे मनुष्य सुबह सो करके उठा, नींद खुली, किसी को गाली दे रहा है, किसी को अपशब्द अपशब्द कह रहा है, तंबाकू रगड़ के खा रहा है, बीड़ी जला करके पी रहा, नींद खुली, माया शुरू हो गई कि नहीं? बस यही तो है, और क्या है? तो यही माया, तो यही माया तो आप हमको नचा रही है। प्रायः लोग कहते हैं, अब जैसे यहाँ सत्संग हो रहा है, नहीं आ रहे हैं, तब कहा जाता है भैया सत्संग दूर दूर से संत आए हैं, क्यों समय नहीं निकालते हो, क्यों नहीं आते हो? तो लोग कहते हैं, अपनी गलती नहीं देखते हैं, कहते हैं क्या करें महाराज, भगवान ने तो ऐसी माया डाली है कि तेली के बैल की तरह उसी में घूम रहा हूं, सत्संग में आने के लिए समय नहीं है, ऐसा लोग कहते हैं। अब जरा सोचिए, आप हम जितने लोग बैठे हैं, हम बेचारे हैं, आप हम भगवान की माया से परेशान हैं कि अपनी बनाई माया से परेशान हैं? सच्ची दिल से आप अपने अंदर झांकिए और आप पूछिए, आप अपनी अंतरात्मा से पूछिए, बीड़ी पीने की आदत आप बनाए कि भगवान ने भेजा है? भगवान ने भेजा है। गुटखा खाने की आदत आप बनाए हैं कि भगवान ने भेजा है? तंबाकू, ऐसे हर चीज को ले लीजिए। एक लड़का है, एक लड़की, दोनों एक जगह पढ़ रहे हैं स्कूल में, और दोनों का मन निर्विकार है, साफ है, आ रहा है, जा रहा है, मिलना जुलना हो रहा है, किंतु दोनों में जब मोह हो गया तो दोनों एक दूसरे से मिलने के लिए छटपटा रहे हैं कि नहीं? और कितने लोग तो कह भी डालते हैं कि तेरे बिना मुझे नींद नहीं आ रही है, तेरे बिना मुझे भोजन नहीं रुच रहा। तो ये सोचिए, ये भगवान की माया है कि उस लड़के और लड़की की माया? लड़के और लड़की की माया है ना। तो आप हम जो परेशान है ना, भगवान की माया से परेशान नहीं, हमारी बना, हम अपनी बनाई माया से ही परेशान। और यही माया आप हमको नचा रही, बाहर की माया नहीं नचा रही, ये पक्का समझो।
देखिए, टोकरी होती है, टोकरी। टोकरी में जैसे संतरा रखने का भी टोकरा होता है, बड़ा है, उसको टोकरा कहा जाता है। तो जिसका जो टोकरी होती है, जिसका जो टोकरा होता है, वही तो रखा जाता है। जैसे संतरा रखने की टोकरा में संतरा रखा जाता है, फूल रखने की टोकरी होती है, फूल रखा जाता है, और कचरा रखने की भी तो टोकरी होती है। वो सुबह झाड़ू लगाने वाले आते हैं नहीं, गाड़ी आज ही तो आई थी, गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल, ये इलाहाबाद में कहते हैं, और यहाँ पता नहीं क्या कहते हैं। तो लोग सब अपने अपनी टोकरी लेकर के डालते हैं कि नहीं कचरा को उसमें? तो टोकरी होती है। इसी प्रकार, और उसमें देख लीजिए, तो मतलब फूल रखने की भी टोकरी होती है और कचरा रखने की भी टोकरी। माली अपनी टोकरी लेकर के सुबह सुबह बाग में जाता है और सुंदर सुंदर फूलों को चुन करके अपनी टोकरी फूलों से भरता है। और कचरा उठाने वाला वो भी सुबह निकलता है झाड़ू और टोकरा लेकर के और अपनी टोकरी कचरा से भरता है। यद्यपि कचरा उठाना पुण्य है और कचरा फैलाना पाप है, है कि नहीं? उठाने वाला बड़ा है, फैलाने वाला बड़ा नहीं। ये उदाहरण है, सर्वांश हम न ले, लक्ष्यांश ले। तो टोकरी दोनों को मिली है, माली को भी मिली है और कचरा उठाने वाले को भी मिली है। माली अपनी टोकरी फूलों से भर रहा है और कचरा उठाने वाला अपनी टोकरी कचरा से भर रहा है। ये मनुष्य शरीर भी तो टोकरी है। कबीर साहब ने बीजक में कहा है कि नहीं? साखी प्रकरण में बीजक याद है? वो कुछ याद थोड़ा बहुत। कबीर साहब ने कहा है, फूल रहन की टोकरी और घोरे खाया घी। ये मनुष्य शरीर फूल रखने की टोकरी है। और ये मनुष्य शरीर फूल रखने की टोकरी तो है, अब वो टोकरी आप हमको मिली है और रख क्या रहे हैं? बीड़ी को जला करके खोस रहे हैं। जिस टोकरी में फूल रखना चाहिए वहां गुटखा रख रहे हैं, तंबाकू रख रहे हैं। सोचिए, गुटखा रखेंगे, तंबाकू रखेंगे, मुंह से बदबू निकलेगी कि नहीं? यदि टोकरी में फूल रखेंगे तो टोकरी सुगंधी से महकेगा, और कचरा रखेंगे तो अब सोचें आप हम क्या रखें। सुबह बड़े साहब कह रहे थे ना, वो तीन झोला फल, जो सुंदर सुंदर फलों को चुना वो तो मस्त हो गया, अब बीच वाला अधूरा और तीसरा मर गया कि नहीं? अब सोचे अब आप हमको क्या करना। ये मनुष्य शरीर टोकरी है और ये टोकरी आप हमको मिली है। अब आप हम सोचे इस टोकरी को पा करके क्या कर रहे हैं। जैसा करेंगे वैसा ही तो बनेगा।
तो यहाँ आप हम जितने लोग बैठे हैं, यहाँ कम उम्र के भी लोग हैं और अधिक उम्र के लोग भी हैं, मेरा आप सबों से सबसे मैं हाथ जोड़ के निवेदन कर रहा हूं, समझे? आप के हमारे जितने दिन बीते छो जोड़ दीजिए, कोई यहाँ 80 के हैं, 70 के, 65 के, कम उम्र के भी हैं, आपके हमारे जितने दिन बीते सब छोड़िए, क्या खाए क्या पिए क्या किए सब छोड़ दीजिए। आज ही इसी कबीर चौरा मठ के सामने ही कसम खा लें कि आज से इस मुख टोकरी में गुटखा नहीं भरूंगा, तंबाकू नहीं खाऊंगा, कचरा नहीं भरूंगा। ये यदि मतलब प्रतिज्ञा करके यहां से उठे तो सोच लीजिए ये संसार सत्संग में आपका हो रहा हमारा आना सार्थक हो गया। और नहीं तो हम लोग कहते रह गए और आप लोग सुनते रह गए, बस यही हुआ। हम लोग कहने का काम और आप सबके सुनने का काम एक रस्म अदायगी है। तो मेरा आप सबसे यही निवेदन है कि इस मनुष्य शरीर जो मिला हुआ है कल्याण करने के लिए, इसको कचरा रखने की टोकरी न बनाए, फूल रखने की ही टोकरी रहने दे। सदगुरु कहते हैं कि मन माया की कोठरी और तन संशय का कोट, ये शरीर संदेहों का किला किला। हर समय मनुष्य का मन डगमगाता रहता है, संदेह बना हुआ है, डगमगाहट। नौकरी छूट ना जाए, दुकान बंद ना हो जाए, दुकान बंद, पत्नी विमुख ना हो जाए, लड़का अवज्ञा ना करे, नौकर कामचोर ना हो, वृद्धावस्था में सेवा कौन करेगा, पड़ोसी बैरी ना हो जाए, ये सोचता रहता है और सोच सोच करके अपने आप को उलझा ले जाता है आदमी। खा रहा है और सोच भी रहा है कल खाने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा। कितना बड़ी, कितनी बड़ी भूल है आदमी की। घर में गेहूं का कट्टा रखा है, सरकार मान लो दो हज़ार चार, दो हज़ार चार से पहले से आप भरे हुए हैं तो पेंशन दे भी रहे, 2004 से पेंशन बंद हुआ है, हुआ है ना? सरकार पेंशन दे ही रहा है, गेहूं का कट्टा रखा है, चावल का कट्टा रखा है, सब कुछ है, बैंक बैलेंस है, और आदमी सोच रहा है कल खाने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो कठोर भाषा में कहें तो नमक हराम है कि नहीं? जो सब कुछ है व्यवस्था और सोच रहे हैं कल खाने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो सचमुच कठोर भाषा में आप हम नमक हराम।
एक किसान था, जैसे फसल तैयार होती थी हिसाब किताब लगाता था और हिसाब किताब लगा करके खर्च करना शुरू करता था। एक वर्ष हिसाब किताब लगाया तो साल में एक दिन के लिए अन्न कम पड़ा। तो उसके दिमाग में आने लगा, तीन सौ चौसठ दिन के खाने के लिए तो सामग्री मेरे पास है, तीन सौ पैंसठवें दिन के लिए नहीं है, तो तीन सौ पैंसठवें दिन क्या खाऊंगा ये सोच रहा था। तो सोचते सोचते एक दिन रात्रि में उसके दिमाग में आया कि तीन सौ चौसठ दिन चावल खाऊंगा तो एक दिन उसका छिलका खा लूंगा, जो बैलों को खिलाया जाता है ना, होता है ना, जानवरों को खिलाया जाता है, सोचा वही खा लूंगा। फिर उसके दिमाग में आया, जब एक दिन छिलका खाकर गुजारा करना है तो पहले ही क्यों ना खा लिया जाए, ये निर्णय लिया। देहात का मामला था, आज तो काफी सुविधा हो गई, पहले देहातों में इतनी सुविधा नहीं थी। सुबह उठा, गया निपटने के लिए, उसी तरफ से स्नान ध्यान करके आया। पत्नी से कहा, वो देखो बैलों को खिलाना है, किसान आदमी था, हल जोतना था उसको। पत्नी सोची बैल के लिए मंगा रहा है, उसे क्या पता बड़ा बैल खाने वाला है। ला करके रख दी, चली गई। और जैसे पत्नी गई, वो आदमी फाटक को ढकेल दिया कि पत्नी देख ना ले। और उठाया, मुख में डाला, और जैसे वो डाला वो गला में आकर के फंस गया, न नीचे उतरा न बाहर निकला। और थोड़े ही देर में जय श्री राम हो गया वो। बस वही दशा आप हमारी है, हम लोग भी ऐसे ही मर रहे हैं। ये क्या है आदमी जो, जो एक तो हम लोगों का खाना पीना गड़बड़ है, ग्यारह बजे बारह बजे रात में खा करके सोएंगे तो उसको पचाने के लिए पानी भी तो नहीं पी पाते हैं, और जब तक उसमें पानी नहीं डालेंगे भोजन पचेगा कैसे? और आदमी टीवी देख करके सो रहा है, अब वो भी तो है, मन को चंचल करके सो रहा है, रात में नींद नहीं आती है, सुबह पेट साफ नहीं होता है। जब पेट साफ नहीं होगा तो शुगर बढ़ेगा कि नहीं, हार्ट अटैक आएगा कि नहीं? तो यही तो कारण है आने का। तो ऐसे ही तो आदमी मर रहा है। ये नाना प्रकार की जो बीमारियां आ रही, यही सब कारण है। तो सदगुरु कहते हैं तन संशय का कोट और विषहर मंत्र माने नहीं काल सर्प की चोट। संत गुरु उपदेश तो दे रहे हैं, किंतु हम अब लगे तब ना, समझा तो रहे हैं। देखो बुद्ध आए, महावीर आए, कबीर आए, गए आए, दुनिया वैसे की वैसे तो है।
तो ये विष, मतलब अज्ञान रूपी सर्प ने ऐसा चोट मारा है कि विष को हरण करने वाला सत्योपदेश लग नहीं रहा है। तो कबीर साहब की ये साखी कि मन माया की कोठरी और तन संशय का कोट और विषहर मंत्र माने नहीं काल सर्प की चोट। पर मैं कुछ निवेदन कर रहा था, बस मैं इतना कहकर अपनी वाणी को विराम दे रहा हूं और हमारे बीच पूज्य संत विराजमान हैं, उन लोगों के विचार श्रवण करेंगे। बोलिए सदगुरुदेव की जय।
देव की जय। अभी हम विचार श्रवण कर रहे थे KABIR पारख संस्थान प्रयागराज इलाहाबाद से पधारे परम श्रद्धेय संत श्री सतेन्द्र साहब जी के, उनके कल्याणकारी विचारों से लाभ लिए। आगे विचार रखने के लिए निवेदन है, KABIR पारख संस्थान प्रयाग।